Hello दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप लोगों के काफ़ी कमेंट आए जिसमें आप लोग चाह रहे थे कि आपको कुछ अलग से एक्स्ट्रा वीडियो भी प्रोवाइड की जाए, जहां पे आपको कुछ तरीके समझाए जाए, मार्केट साइकोलॉजी समझाई जाए, ट्रेडिंग के कुछ तरीके समझाए जाए। तो इसलिए मैं कुछ डिस्कशन करूंगा, थोड़ा बहुत एडवांस भी रहेगा, तो इसलिए चीज़ों को डिटेल में समझने की कोशिश करना, कुछ भी पार्ट स्किप मत करना। तो आज मैं आपके साथ एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ डिस्कस करने वाला हूं जो कि hammer से रिलेटेड होने वाली है कि कहां पे हमें इसे Trade करना चाहिए, किस तरीके से Trade करना चाहिए, किस सिचुएशन पे Trade करना चाहिए, कहां पे एंट्री लेनी चाहिए, कहां पे हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए, कहां पे हमारा टारगेट होना चाहिए। इन सारी चीज़ों का आज हम यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि मैंने लास्ट वाले वीडियो में इसे हल्का वो पुलकर डिस्कस किया था। आप लोगों की डिमांड आई इसे थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस किया जाए और टॉपिक से हटके कुछ अलग वीडियो आपको प्रोवाइड की जाए, तो इसलिए मैं आपको ये प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो यहाँ पे हम सारी चीजें समझेंगे। हालांकि मैंने hammer में डिटेल में आपको वीडियो प्रोवाइड की हुई है, पूरी स्ट्रेटेजी समझाई है मैंने आपको कि hammer में किस तरीके से Trade की जाती है, वो आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी। वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में फ्री में मिलेगी, कोई पैसा आपको पे नहीं करना है। जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे, कैटेगरीज में जाना है आपको, कैंडलस्टिक पैटर्न पे क्लिक करना है, उसके एट्थ एपिसोड पे जाना है आपको, यहाँ पे hammer candlestick पैटर्न दिखाई देगा। ठीक है, हम इसके बारे में डिटेल में जानेंगे, बेफिक्र रहिए। यहाँ पे हमें hammer देखने को मिला था और मैंने आपको लॉजिक में समझाया था कि किस तरीके से इसके ट्रेडिंग के पीछे लॉजिक होता है। थोड़ा सा हम डिटेल में जानेंगे और कुछ एडवांस चीजें भी जानेंगे, इसलिए वीडियो में बने रहेगा आखिर तक, एक एक पॉइंट को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लो, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। और मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि इस तरह की वीडियो आपको फ्यूचर में भी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए, और लाइक जरूर कीजिएगा। आइए हम डिस्कशन करते हैं। मैं आपको सीधा वेबसाइट पे लेके चलता हूं। यहाँ पे मैंने आपको पूरा डिटेल में समझाया है, एक एक पॉइंट को समझेंगे कि किस तरीके से Trade करना होता है। पहली चीज, इससे पहले आपके लिए एक डाउन ट्रेंड होना चाहिए, ये चीज कंफर्म होनी चाहिए। दूसरे, इसे पहचानने का क्या तरीका है, लोअर शैडो जो है वो एटलीस्ट ट्वाइस होनी चाहिए। किसके? रियल बॉडी के। यानी कि जो आपको ये दिखाई दे रहा है ये आपकी बॉडी होगी, ये आपको क्या दिखाई दे रहा है? लोअर शैडो, ये ट्वाइस होनी चाहिए इसके, वो भी हमें यहाँ पे कंफर्म है। यानी कि लॉन्ग लोअर शैडो आपकी होनी चाहिए, ये भी चीज कंफर्म होनी है। अब जो ये रियल बॉडी है हमारी, ये आपको ग्रीन दिखाई दे रही है, ये ग्रीन भी हो सकती है, रेड भी हो सकती है, यानी कि बुलिश भी हो सकती है, बियरिश भी हो सकती है। लेकिन ज्यादा बेहतर क्या रहे, ज्यादा बेहतर ये रहेगा कि अगर ये आपको बुलिश दिखाई दे, अब यहां पे एक पॉइंट ऐड नहीं है जो कि मैं आपको थोड़ा सा एडवांस में समझाऊंगा। पहले हम इसके पॉइंट डिस्कशन करेंगे, फिर थोड़ा सा एडवांस में चलेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको फ्री में कंटेंट प्रोवाइड किया हुआ है, लेकिन आज वाले वीडियो में इसे थोड़ा सा एडवांस लेवल लेके चलेंगे, जिससे और ज्यादा कंफर्म हो जाएगा कि हम इस पे Trade कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। एक एक पॉइंट को समझना, पहले जो यहाँ पे दिया गया है मैं आपको वो समझा रहा हूं, उसे समझने की कोशिश कीजिएगा। अब यहाँ पे ये चीज हमें समझ में आ गई। अब यहाँ पे इसमें एंट्री कैसे लेनी है, इसमें हमें फोकस करना है, कुछ चीजों का ध्यान रखना है। पहली ये चीज, ये तो हमें मिल चुका hammer, हम उससे पहले वाली कैंडल पे भी फोकस करेंगे, उस पहले वाली कैंडल के हाई को मार्क कर लेंगे और जो ये हमारा hammer बना है इसके लो को मार्क कर लेंगे। जैसे ही जो पहले वाली कैंडल का हाई है उसका ब्रेकआउट मिलता है, जैसे इस वाली कैंडल पे ब्रेकआउट मिल रहा है, तो हम नेक्स्ट वाली कैंडल पे आपको एंट्री बना लेंगे। जैसे ही हमारी ऊपर क्लोजिंग होगी उसी के अकॉर्डिंग आप मार्केट में पोजीशन बना सकते हैं। अब स्टॉप लॉस आप यहां पे लगाएंगे किसके, hammer के लो के नीचे। जो एडवांस वाली बात है वो हम यहीं पे डिस्कस करेंगे कि स्टॉप लॉस को हम किस तरीके से वेरी कर सकते हैं, कुछ वहां पे उससे रिलेटेड डिस्कशन किया जाएगा। यहां तक पूरा सिनेरियो समझ में आ गया। अब हम थोड़ा सा और आगे चलते हैं। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं आपको कि यहाँ पे आपको hammer बनता हुआ दिखाई दे रहा है, आपको डाउन ट्रेंड दिखाई दे रहा है। hammer में आप देखेंगे रियल बॉडी के ट्वाइस है लोअर शेडो, इसका ब्रेकआउट मिल रहा है, यहाँ से आपको एंट्री क्रिएट हो रही है। मैं आपको मोटा मोटा अभी बता रहा हूं, थोड़ा सा अभी डिटेल में चलेंगे क्योंकि जितना यहाँ पे दिया गया है पहले मैं आपको ये रिवाइज करा लूं और फिर हम थोड़ा सा एडवांस चलेंगे। यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने को मिला, ध्यान क्या रखना है, डाउन ट्रेंड, फिर ये hammer बना, यहाँ पे इसके लो के नीचे हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया, पहली वाली कैंडल के हाई को मार्क कर लिया, उसका ब्रेकआउट मिला, तो वहां पे हम एंट्री क्रिएट करेंगे कैंडल के क्लोज होने के बाद और मोमेंटम को पकड़ेंगे। सिचुएशन समझ में आई। अब इससे रिलेटेड जितना ये है ये आपको इस वीडियो में थोड़ा और डिटेल में मिल जाएगा, कुछ और एग्जांपल एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, यहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। वेबसाइट पे इतनी इंफॉर्मेशन है। हम वापस अपने चार्ट पे आ जाते हैं, यानी कि अभी तक आप hammer के बारे में बेसिक बेसिक चीजें समझ चुके हैं। अब हम थोड़ा सा एडवांस चलेंगे। पहली चीज भाई, हमने यहां पे देखा डाउन ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड के लो पे ये बन रहा है, इसके नीचे हम स्टॉप लॉस लगा के जैसे ही इसके हाई का आपको ब्रेकआउट मिलता है पहले वाली कैंडल के, वहां से हम एंट्री क्रिएट कर सकते हैं और मोमेंटम को पकड़ सकते हैं। यही तो सिचुएशन हमने समझी कि भाई एंट्री कहां पे लेनी है, स्टॉप लॉस कहां लगाना है, हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, ये सारी चीजें हमने यहां पे देख ली, ऑब्जर्व कर ली। अब एडवांस चीजों में चलते हैं, वहां पे क्या चीजें हैं। देखो कुछ नहीं है, बस सिर्फ और सिर्फ आपकी प्रैक्टिस है, मार्केट को देखने का आपका नजरिया है। देखो रूल सेम होते हैं, लेकिन आप उन्हें किस तरीके से मॉडिफाई करते हैं। इसमें एडवांस चीज क्या हो जाएगी, अगर ये मिल जाए आपको सपोर्ट के पास, तो यहां पे हमारा पहला कंफर्मेशन क्या है कि भाई अगर मार्केट में हम मान के चल रहे हैं कि ये सपोर्ट लेवल है, ये भी सपोर्ट लेवल है, ये सपोर्ट लेवल वन है, ये सपोर्ट लेवल टू है, ये सपोर्ट लेवल थ्री है। अब एडवांस इन चीजों को समझो करो, ये आपको आते हैं प्रैक्टिस से, आपके ऑब्जर्वेशन से कि आप मार्केट को किस नजरिए से देखते हैं, किन चीजों को किस तरीके से सीखते हैं। मान लो मार्केट पहले सपोर्ट लेवल पे आया और यहां पे मार्केट ने कुछ टाइम स्पेंड किया, इसका ब्रेकडाउन देके चल पड़ा मार्केट। ये सिचुएशन हमें यहां पे समझ में आ गई। चलो मान के चलो यहां पे भी आपको hammer मिल गया, हमने एंट्री नहीं ली लेकिन हम एंट्री के लिए तैयार हो रहे हैं। हमारे लिए क्या कंफर्मेशन हो रहा है कि एक तो सपोर्ट लेवल है, ऊपर से हमें hammer नजर आ रहा है, अगर मार्केट इससे ऊपर चला गया तो हम एंट्री क्रिएट करेंगे, अगर इससे ऊपर नहीं गया, मार्केट ऐसे ही ब्रेकडाउन देके चल रहा है, यानी कि पहले वाली कैंडल से हमें देखना है कि अगर पहले वाली कैंडल से मार्केट ऊपर जा रहा है तो हम एंट्री लेंगे, नहीं जा रहा है मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके चल रहा है तो हमारा hammer फेल हो चुका है। फिर हम यहां पे देखेंगे इस सपोर्ट लेवल पे, मान लो इस सपोर्ट लेवल पे भी आपको hammer बन गया और आपने इस जो स्टॉप लॉस है वो लगा दिया यहां पे। अब स्टॉप लॉस लगाने के भी कई तरीके होते हैं, जैसे जो अभी मैंने आपको वेबसाइट पे दिखाया वहां पे क्या दिखाया गया आपको स्टॉप लॉस लगाने का, ये कि भाई जैसे hammer बना, hammer के लो के नीचे आप अपना स्टॉप लॉस लगा दो। लेकिन मैं क्या बिलीव करता हूं कि आप नजदीकी सपोर्ट देखो। भाई मान के चलो अगर सपोर्ट काफी नजदीक है, मान के चलो मान लो सपोर्ट वन ये काफी नजदीक है और मार्केट में हम स्टॉप लॉस यहां पे नहीं लगाना चाहिए, स्टॉप लॉस इस सपोर्ट के नीचे लगाना चाहिए, क्योंकि हो सकता है मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे, इस सपोर्ट लेवल पे सपोर्ट लेके बाउंस कर जाए, तो ये रिस्क आपको इतना रिस्क ये लेना पड़ेगा। यहां तक सिचुएशन समझ में आई। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप hammer के नीचे स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे, अगला सपोर्ट देखोगे कहां है। अगर सपोर्ट ज्यादा दूर है तो सपोर्ट के पास नहीं लगाना है, hammer के लो के नीचे ही लगाना है, या फिर पहला सपोर्ट कहां बन रहा है। भाई मान लो यहां पे hammer है, हम नजदीकी सपोर्ट देखेंगे, हमारे लिए एक तो फिफ्थ का डे लो सपोर्ट लेवल है, हम इसके नीचे लगा सकते हैं, ये हमारे लिए यहां पे प्रीवियस डे लो भी है। या फिर हम क्या देखेंगे और पीछे जाएंगे कि भाई हमें इस जोन पे भी सपोर्ट दिखाई दे रहा है, फिर हम देखेंगे अपने रिस्क रिवॉर्ड रेशो के अकॉर्डिंग ये सपोर्ट लेवल हमारे लिए यहां पे स्टॉप लॉस डालना सही भी है कि नहीं, क्योंकि हमें रिस्क रिवॉर्ड रेशो भी देखना है कि भाई हम क्या टारगेट लेना चाह रहे हैं और कितना रिस्क ले रहे हैं बदले में। मान के चलो आप रिस्क तो ले रहे हो इतना बड़ा कि आप यहां पे स्टॉप लॉस लगाएंगे, टारगेट लेने की सोच रहे हो बस इतना सा, तो वो बात नहीं चलने की। तो इसलिए हम क्या करेंगे, नजदीकी सपोर्ट भी देखेंगे कितनी दूर है, उससे अगले सपोर्ट भी देखेंगे कितनी दूर है, क्योंकि स्टॉप लॉस लगाने का तरीका भी एक अलग होता है, एक यूनिक चीज होती है। क्योंकि आपने कई बार सुना होगा कि बार बार हम स्टॉप लॉस लगाते हैं, आपके स्टॉप लॉस हिट हो जाते हैं, क्योंकि कुछ स्टॉप लॉस में मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है।
भाई कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोगों की सोच ये होती है कि भाई दस पॉइंट का हम स्टॉप लॉस लगाएंगे, कुछ की सोच होती है कि भाई हम पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे, कुछ का ये होता है कि भाई हम सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे। लेकिन स्टॉप लॉस ऐसे नहीं लगाए जाते। कुछ आपने वीडियो में देखा होगा या फिर आपको बताया भी गया होगा कि टू परसेंट का स्टॉप लॉस लेके चलो, या फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस लेके चलो, या वन परसेंट का स्टॉप लॉस लेके चलो अपनी कैपिटल की। स्टॉप लॉस ऐसे भी नहीं लगाए जाते। स्टॉप लॉस लगाने के तरीके प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग होने चाहिए कि भाई मार्केट में क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। आप मान के चलो, मैं आपको रियली दिखाता हूं। अभी हमने इस जोन में देखा, यहां पे मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। अब एक रेजिस्टेंस है, उसका ब्रेकआउट मिल गया तो वो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा, ये चीज हमें पता है। और वही चीज हम ऑब्जर्व कर रहे हैं फिफ्थ को। आप देखो इसी जोन पे मार्केट सपोर्ट ले रहा है, जहां पहले रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, इसका ब्रेकआउट देके मार्केट उसी जोन पे सपोर्ट ले रहा है। तो स्टॉप लॉस कहां लगाने चाहिए? इस जोन के नीचे। भैया कि ये रियल भी है। अब काफी लोग ये सोच रहे होंगे कि मार्केट इससे नीचे भी तो आके स्टॉप लॉस हिट कर सकता था, बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट परफेक्ट कुछ भी नहीं होता है। हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है, हर किसी का होता है। लेकिन अगर आप दस बार Trade कर रहे हो, अगर आपका उसमें से मैं बस पचास परसेंट ही ले रहा हूं कि भाई अगर पांच बार भी स्टॉप लॉस हिट हो गया, पांच बार आपका टारगेट बन गया, तब भी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो, क्योंकि आप उसके बदले रिस्क रिवॉर्ड रेशो ज्यादा ले रहे हो। समझ में आई सिचुएशन? अब और चीजें हम थोड़ा सा और एडवांस चलते हैं। तो हमने यहां पे क्या ऑब्जर्व किया, अभी तक हमने सिर्फ इसकी एंट्री डिसाइड नहीं की। भाई एंट्री समझी, स्टॉप लॉस समझा, टारगेट टारगेट समझा हमने, लेकिन यहां पे सिचुएशन हमने और क्या समझी कि हम ये देखेंगे कि ये hammer हमें सपोर्ट लेवल पे मिले, एक मजबूत सपोर्ट लेवल पे मिले। और ये hammer हमें कहां पे दिखाई दे रहा है? प्रीवियस डे लो पे हमें ये hammer बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहां से हमारा hammer कैसे कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि एक तो सपोर्ट लेवल भी है, मार्केट के सपोर्ट लेने के चांसेस है, दूसरा hammer बनता हुआ नजर आ रहा है, तीसरा हम फोकस करेंगे वॉल्यूम पे। अगर वॉल्यूम भी हमें बेहतरीन मिल जाए तो वो और भी ज्यादा अच्छा है। साथ के साथ जब भी आप किसी एक स्ट्रेटेजी पे काम करते हैं तो उसके साथ हमें और भी स्ट्रेटेजी मिल जाती है। जैसे हम यहीं पे ही बात करें तो एक तो मिल गया हमें hammer, पहली चीज। दूसरा कहां पे मिल गया? सपोर्ट लेवल पे मिल गया, और ये सपोर्ट क्या है? प्रीवियस डे लो का। तीसरी चीज, जैसे ही मार्केट ने इस वाली कैंडल का ब्रेकआउट दिया तो यहां पे हमारा क्या है? Trading day high. ध्यान से समझो, मैं प्रीवियस डे हाई की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ट्रेडिंग डे हाई की बात कर रहा हूं। इस ट्रेडिंग डे हाई का भी ब्रेकआउट मिल गया, ट्रेडिंग डे यानी कि कंफर्मेशन मल्टीपल में हमें मिलते जा रहे हैं।
और हमें इन स्ट्रेटेजीज का पता होना चाहिए कि भाई ट्रेडिंग डे हाई क्या होता है, प्रीवियस डे हाई क्या होता है, प्रीवियस डे लो क्या होता है, या फिर ट्रेडिंग डे लो क्या होता है, या मार्केट इन पे किस तरीके से रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है, किस तरीके से सपोर्ट की तरह एक्ट करता है, ब्रेकआउट मिलता है तो हमारी क्या स्ट्रेटेजी होती है, ब्रेकडाउन मिलता है तो क्या स्ट्रेटेजी होती है, वो भी सिचुएशन होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको ये भी एंट्री क्रिएट हो रही है। साथ के साथ हम क्या देख रहे हैं, हमारा अगला रेजिस्टेंस क्या है, प्रीवियस डे हाई। फिर मार्केट यहां पे किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है वो भी सिचुएशन, क्योंकि हमारे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को भी मूव करने में ये चीजें मदद कर सकती है। समझ में आया मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं? इन चीजों को हल्के में मत लो, ध्यान से सारी चीजों को समझो कि मार्केट प्रीवियस डे हाई पे किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, ट्रेडिंग डे हाई पे किस तरीके, कभी कभी फेक ब्रेकआउट भी मिलेगा, वो एक अलग चीज होती है। भाई जब मार्केट हमें नहीं पता होता कि मार्केट यहां पे ब्रेकआउट देगा, मैं आपको एक एग्जांपल ही लेके समझाता हूं। अब मान के चलो ये प्रीवियस डे हाई है, मार्केट ने कुछ टाइम स्पेंड किया और इसका ब्रेकआउट दे दिया, हमने देखा प्रीवियस डे हाई का ब्रेकआउट मिल गया, तो हम इसके अकॉर्डिंग एंट्री लेंगे। भाई इसी के अकॉर्डिंग तो हम एंट्री लेंगे, लेकिन मार्केट ने रिवर्स मोमेंटम ले लिया और हमारा स्टॉप लॉस कहीं यहां पे पड़ा था, मार्केट ने इसे हिट कर दिया, तो हमारा एस एल हिट हो गया। लेकिन हमें पता क्या चल गया कि मार्केट में एक रिवर्सल आ गया और ये मार्केट ने फेक ब्रेकआउट दिया है, तो फेक ब्रेकआउट वाली अलग स्ट्रेटेजी है हमारी, तो फिर हम उसके अकॉर्डिंग अपनी एंट्री ले सकते हैं और उसी के अकॉर्डिंग अपना स्टॉप लॉस डिसाइड कर सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग अपना टारगेट भी डिसाइड कर सकते हैं, प्राइस एक्शन पे फोकस कर सकते हैं। सिचुएशन समझ में आई? लेकिन ये चीजें आप कर तब पाओगे जब आपको ये सारी चीजें पता होगी। ठीक है, तो यहां पे आपको ये hammer वाला टॉपिक समझ में आया होगा। मैंने आपको थोड़ा सा और एडवांस बताने की कोशिश की है कि सिर्फ हमें यही नहीं देखना कि भाई hammer है, सिर्फ हमें डाउन ट्रेंड या प्रीवियस कैंडल का ब्रेकआउट या फिर स्टॉप लॉस कहां लगाना है, एंट्री कहां लगानी है, ये चीजें नहीं देखनी। हमें ये भी देखना है कि ये सपोर्ट लेवल पे फॉर्म हो रहा है कि नहीं, और ज्यादा कंफर्मेशन है, या हमारे लिए नजदीकी सपोर्ट लेवल कितनी दूर है, और ज्यादा कंफर्मेशन है, या फिर हमारे लिए ट्रेडिंग डे हाई कितनी दूर है, या क्या प्राइस एक्शन क्रिएट हो रहा है, या हो सकता है मार्केट यहां पे ऐसे मोमेंटम दिखाता तो हमारा ट्रेडिंग डे हाई काफी दूर होता, हम फिर प्रीवियस डे हाई पे फोकस करते या फिर हम प्रीवियस डे क्लोजिंग पे फोकस करते। तो प्राइस एक्शन बदलता रहता है, वो आपको रटने से नहीं आएगा, वो आपको समझने से आएगा। तो इन चीजों में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, इन चीजों को सीखने में प्रैक्टिस करो, चार्ट की प्रैक्टिस करो, ऑब्जर्वेशन करो। जैसे आपको ये hammer बता दिया गया तो आपका काम ये होना चाहिए कि सिर्फ इस वीडियो को देख के खत्म मत करो, पीछे जाओ, hammer ढूंढो, आपको कहां नजर आ रहे हैं, चार्ट में देखो, प्रैक्टिस करो कि भाई कौन सा hammer फेल हुआ या कौन सा सक्सेस हुआ, कहां आपको hammer बना, किस सिचुएशन पे फेल हो रहा है या किस सिचुएशन पे सक्सेस मिल रहा है, सपोर्ट पे बन रहा है या दूर बन रहा है, वहां पे क्या रिजल्ट दे रहा है। इन चीजों की प्रैक्टिस करो, कुछ टाइम स्पेंड करो चार्ट के साथ, तभी आप ये चीजें सीख पाएंगे। फिलहाल मैं आपको एक चीज और बता दूं, मेरी वेबसाइट पे आपको फ्री में कंटेंट मिल जाएगा बहुत सारा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन अगर आप थोड़ी सी एडवांस चीजें सीखना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको क्या क्या चीजें समझाई है, नीचे आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, वहां से जैसे आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे आपको मिलेगा how to trade intraday strategies. इसमें आपको सेवन चैप्टर मिलेंगे। पहले चैप्टर में मैंने ट्रेडिंग साइकोलॉजी के बारे में समझाया, दूसरे चैप्टर में things to prepare before market opening, यानी कि मार्केट ओपन होने से पहले आपको क्या क्या तैयारी करनी चाहिए वो समझाई गई है। फिर तीसरे चैप्टर में स्ट्रेटेजीज फॉर ट्रेंडिंग डेज समझाई गई है, ट्रेंडिंग डेज के लिए आपकी क्या स्ट्रेटेजीज रहनी चाहिए। फिर रिवर्सल डेज के लिए क्या स्ट्रेटेजीज रहनी चाहिए, साइडवेज मार्केट के लिए आपकी क्या स्ट्रेटेजीज रहनी चाहिए, बड़े मोमेंटम को आप मार्केट में किस तरीके से पकड़ सकते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए, रिस्क मैनेजमेंट में आपको किस तरीके से होना चाहिए आपका रिस्क मैनेजमेंट। काफी चीजें आपको यहाँ पे सिखाई गई है। अगर आप इन चीजों को एडवांस में सीखना चाहते हैं, थोड़ी सी नई नई स्ट्रेटेजी जो भी मैंने आपको बताई, प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी क्या है, प्रीवियस डे हाई के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी क्या है, ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी क्या है, ट्रेडिंग डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी क्या है, या प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी क्या है, प्रीवियस डे लो के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी क्या है। काफी कुछ चीजें आपको फेक ब्रेकआउट, फेक ब्रेकडाउन, बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे डिटेल में समझाई गई है, आप इन्हें जाके सीख सीख सकते हैं। फिलहाल मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि ये hammer वाला जो टॉपिक मैंने आपको समझाया है ये आपको कैसा लगा। क्या फ्यूचर में भी आप इसी तरह के और वीडियोस चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके बताना। नए हो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.